जय श्री राम दोस्तों, ईओडी एनालिसिस के वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज Bank Nifty में जो हुआ और उसकी वजह से आने वाले दिनों में यानी कल एटलीस्ट क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कहां से बार बार Bank Nifty पलट रहा है और पलट रहा है तो कहां तक जा सकता है, ये जानने की कोशिश करते हैं। तो आइए दोस्तों वीडियो देखते हैं। तो दोस्तों आज का एनालिसिस छोटा सा ही होगा because action plan एकदम प्रिसाइज एंड क्लियर सा है। So I will not waste your time और टू the point आप लोग को सारी चीजें कन्वे करके वाइंड अप कर देंगे। तो दोस्तों जैसे आप लोग को ये चार्ट में दिख रहा होगा, ये 47,520 का लेवल, 47,500 का जो रेजिस्टेंस मैंने मार्क कर रखा था और यहाँ पे फिर वो 21 जनवरी को अटेम्प्ट किया, खुलते ही ओपन ड्राइव, फिर next day, next to next day 23 फरवरी को इसने फिर से ट्राई किया और रिजेक्ट कर दिया और ये अभी यहां से लो वॉल्यूम पर नीचे की तरफ रिजेक्ट कर रहा है। सो ये पिछले 4 दिनों से हालांकि एक डाउन कैंडल्स बन रही है, लेकिन सब में जो वॉल्यूम है that is below average, यानी कि जो सेलर्स हैं उनके साथ ज्यादा लोग जुड़ नहीं रहे हैं। तो people are still waiting for something. अब वो समथिंग क्या है भगवान जाने। अच्छा, सो यहाँ पे मार्केट धीरे धीरे इस रेजिस्टेंस से नीचे की तरफ इंच कर तो रहा है, लेकिन लो वॉल्यूम पर कर रहा है। तो sellers are not strong. Buying का सीन, बायर्स है क्या मार्केट में? तो दोस्तों बायर्स भी नहीं दिख रहे हैं, क्योंकि देखो यहां पर ये जो 22 फरवरी को विक बनी थी ना, तो विक डिनोट्स मतलब बॉटम की विक है तो बाइंग डिनोट करती है, टॉप की विक है सेलिंग डिनोट करती है। सो यहां पर बायर्स ने फाइट मारी बट फिर they failed to continue at this vibrational level और फिर उसके बाद ठीक है एग्जैक्टली लेवल तक नहीं पहुंचे, इसके 100 पॉइंट नीचे से रिट्रेस मार गए। तो ये स्विंग ट्रेडिंग के हिसाब से लेवल होता है। तो ये जो 12 फरवरी को लो बना था ना, उसके हिसाब से ये वाइब्रेशन का रेजिस्टेंस कैलकुलेट हुआ था। एनीवेज, तो यहाँ पर क्या है कि बाइंग का सीन है नहीं because upside capped है। जब तक ये रेजिस्टेंस एक बार टेस्ट नहीं हो जाता तब तक कैपिंग चल रही है और जो सेलर्स है वो स्ट्रांग नहीं है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि ना तो मतलब बायर्स के लिए ऊपर जगह नहीं है और सेलर्स स्ट्रांग है नहीं, तो मार्केट क्या रहना चाहिए, लगभग लगभग साइडवेज सा। अब अगर दोस्तों Bank Nifty का अपन लोग 5 मिनट का चार्ट देखें तो ये 5 मिनट में मॉर्निंग में उसने रिजेक्शन लिया और फिर उसके बाद फॉल हुआ, तो फॉल में इधर पे एब्जॉर्प्शन, इधर एब्जॉर्प्शन, इधर एब्जॉर्प्शन, बाउंस बैक किया मॉर्निंग के रिजेक्शन से, फिर से नीचे की तरफ आया। और ये जो जहां से बार बार रिजेक्ट हो रहा है ना दोस्तों, तो ये लेवल जो 19 फरवरी के आफ्टरनून का है, 19 फरवरी के आफ्टरनून से जहां से मार्केट ने बाउंस बैक किया था, फिर 22 फरवरी को मॉर्निंग में वहां से फिर उसने बाउंस बैक किया, आज भी वहां से बाउंस बैक किया और बाउंस बैक करने के बाद इवेंचुअली अब उसके पास ही क्लोज हुआ है। सो इसका मतलब है कि जो प्राइस है वो अब इस जोन को ब्रेक करने के लिए तैयार है। ब्रेक करने के लिए तैयार है दोस्तों, तो कहां तक जा सकता है, नेक्स्ट लेवल तक। तो इसके नीचे जस्ट ये है, तो अब ये और ये लगभग बराबर है, तो अब इसके जस्ट नीचे यहां पर एक और सपोर्ट बना दोगे तो फिर प्राइस भी बोलेगा कि भाई हत्या ही करते यार, तुम नीचे नहीं जाने दे रहे हो, तो इसलिए थोड़ा सा डिस्टेंस बना के रखते हैं। सो ये एक जोन मेरे को दिख रहा है 46,150 के आसपास।
तो यहां तक मार्केट जाने की कोशिश कर सकता है। तो दोस्तों आप लोग अपने चार्ट पर ये दो लेवल तो बना लो, ये ऊपर का रेजिस्टेंस जो कि टूट नहीं रहा है और इनफैक्ट मार्केट उसके 100 पॉइंट नीचे से ही बार बार पलट रहा है, और सेकंड ये नीचे 46,130 इसके आसपास मार्केट पहुंचने की कोशिश कल कर सकता है। तो ये चीज देखते हुए अपन ने पुट साइड का बीटीएसटी कैरी किया हुआ है, बैकग्राउंड के कलर से आप लोग को दिख गया होगा। अब ये 46,130 का एग्जैक्ट लेवल, तो मैं एग्जैक्ट लेवल में बिलीव नहीं करता, तो फिर भी ये 46,130 ही क्यों, ये वाला क्यों नहीं, ये वाला क्यों नहीं, इसके नीचे वाला क्यों नहीं, तो वो दोस्तों मैं आप लोग को market profile से दिखा देता हूं। तो दोस्तों ये है bank Nifty का टीपीओ चार्ट, कंटिन्यूअस कॉन्ट्रैक्ट का। तो फ्राइडे को ये जो ऊपर सेलिंग टेल बनी और उसके बाद मार्केट नीचे की तरफ आया, तो ये फेल्ड ऑक्शन पॉइंट जैसा हो गया था, जो कि बहुत स्ट्रॉन्ग रेफरेंस लेवल की तरह बिहेव करता है। तो इसी के सेल ऑफ को कंटिन्यू करने के लिए ये जो आफ्टरनून में सेल ऑफ हुआ था ना, इसी को कंटिन्यू करने की उन्होंने देखो कोशिश की, ये आपको ये प्रॉपर ऐसे दिख रहा होगा। और फिर कंटिन्यू करने के बाद उन्होंने इसको जहां पे 22 तारीख को और ये 20 तारीख को और ये जो 19 तारीख को ये जो भी सपोर्ट्स आ रहे थे ना आफ्टरनून के, तो वहां से फिर से इसने बाउंस बैक किया और इवेंचुअली फिर ज्यादा दूर तक बाउंस नहीं कर पाया। और अगर आप देखो दोस्तों ना यहाँ पे, तो पहला बाउंस देखो, दूसरा बाउंस भी लगभग सेम लेवल का, तीसरा बाउंस बहुत छोटा। तो मतलब बायर्स के अंदर अब स्ट्रेंथ बची नहीं है मार्केट को और बाउंस कराने की, यानी कि we are heading for lower prices. तो नीचे की तरफ कहां जाने वाले हैं मार्केट, जहां पर या तो हाई वॉल्यूम नोट ढूंढेगा या फिर जो भी मार्केट जहां से बहुत तेजी से निकला है वो एरिया ढूंढेगा, या फिर एनॉमलीज ढूंढेगा। तो ये जो दोस्तों 15 तारीख की, 15 फरवरी की अगर आप प्रोफाइल को देखो तो इसमें भर भर के एनॉमलीज है। सो इस पीओसी तक, हालांकि ये नॉर्मल पीओसी है, 8 टीपीओ वाली है, तो यहां तक ये 46,125 का जो लेवल आ रहा है ना, लगभग 130 का लेवल, ये 46,130 का लेवल मैंने मार्क कर रखा है। हो सकता है कि इसको आर पार करके नीचे भी निकल जाए। अगर दोस्तों नीचे तक जाता है तो फिर ये 45,800 का लेवल मार्क कर लेना, 45,800 का। चांसेस मुझे कम लग रहे हैं, बट मार्केट is market, मुझे नहीं लग रहे हैं, मुझे चांसेस कम लग रहे हैं, मार्केट को हो सकता है चांसेस ज्यादा लग रहे हो। तो ये 45,800 का लेवल भी मार्क कर लेना। बट मेरा जो टारगेट है, इमीडिएट टारगेट 46,130 का, ये क्रॉस हुआ तो फिर नीचे का टारगेट देखेंगे। अब मार्केट ऊपर नहीं जा सकता क्या? तो अगर अपन सिर्फ और सिर्फ कैंडल स्टिक्स का चार्ट देखें तो ऊपर की पॉसिबिलिटी नीचे की पॉसिबिलिटी लगभग लगभग बराबर सी दिखती है market profile में, लेकिन ऐसा नहीं होता। तो जो लोग आप में से market profile के एडवांस यूजर्स हैं, so I hope this will make sense what I am going to say. यहां पे देखो दोस्तों, अगर आप स्ट्रक्चर को देखो ना, सो फ्राइडे का स्ट्रक्चर देखो तो इधर पे डिस्ट्रीब्यूशन हो चुका है कंप्लीट, और नीचे का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो उन्होंने हरी में किया, जल्दीबाजी में किया। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन जल्दीबाजी में हुआ था तो प्राइस यहां पर टाइम स्पेंड किया, तो जो भी यहां पर एनॉमलीज थी ऑक्शन प्रोसेस की उसको रिपेयर किया, और वो रिपेयर जब कंप्लीट हो गया दोस्तों उसके बाद ही नीचे आया है। सो इसका मतलब जो प्राइस है वो हायर वैल्यू से सेटिस्फाइड है, now it is seeking lower prices, ठीक है, because higher prices are no longer advantageous for long term trader, long term जो भी पार्टिसिपेंट है। सो इस चीज को ऐसे भी देख सकते हैं आप, ये ऐसे मर्ज कर दो ना तो ये ऊपर डिस्ट्रीब्यूशन कंप्लीट है, यहाँ का भी डिस्ट्रीब्यूशन कंप्लीट सा हो रखा है, और उसके बाद इसको छोड़ते हुए, हालांकि इधर पे आपको एनॉमलीज जैसी दिख रही होंगी बट that's okay, और फिर उसके बाद ये नीचे की तरफ ऐसे आने की कोशिश कर रहा है। सो अब इसमें तो ये कंप्लीट डिस्ट्रीब्यूशन, उसके सामने यहां पर एक कंप्लीट डिस्ट्रीब्यूशन, तो इधर पे एक जो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन कर्व हो रहा है इधर पे अच्छा सा दिख रहा है, और यहां पे जो अच्छा सा नहीं दिख रहा है तो that is because कि वो जो लेफ्ट हैंड साइड में जो प्रोफाइल है उसको रिपेयर करने के लिए market spend some time here. यहां पर यस एक सिंगल प्राइस एनॉमली है, बट अगर वैसे आप देखो तो फिर जब स्ट्रक्चर ऑब्वियस सा नहीं होता तो अपने रेस्क्यू के लिए क्या आता है, अपने रेस्क्यू के लिए आता है टीपीओ काउंट। तो ऊपर टीपीओ ज्यादा है, नीचे टीपीओ कम है, सेलिंग हुई है, 2 दिन से हो रही है, 3 दिन से हो रही है, 4 दिन से हो रही है, 5 दिन से हो रही है। पिछले 5 दिनों से मार्केट में पैसिव सेलिंग हो रही है। हायर टीपीओज, ऊपर की तरफ टीपीओ अप जाता है, इधर भी ऊपर टीपीओ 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 जाता है। तो ये सब चीजें मैं जब कंक्लूड करता हूं दोस्तों तो मुझे समझ में आता है कि सेलिंग हो रही है, market is ready to seek lower prices. अच्छा, अब इसमें कैच क्या है, तो इकलौता कैच जो है दोस्तों that is monthly profile. ये मंथली प्रोफाइल का आईबी है, यहां से उसने 22 तारीख को बाउंस किया था, आज भी वहीं से बाउंस करने की कोशिश की तो है, एंड I am expecting कि ये बाउंस फेल होना चाहिए, तो फिर मार्केट नीचे की तरफ आना चाहिए, और अगर नीचे की तरफ आता है तो फिर आने वाले टाइम में ये एक बड़ा फॉल दे सकता है। अच्छा, अब एक चीज दोस्तों आप लोग नोट कर लो कि अगर मार्केट ट्यूसडे और वेंसडे यानी कल और परसों दोनों दिन अगर फॉल देता है तो वो फॉल थर्सडे के नून तक कंटिन्यू हो सकता है, 11-12 बजे तक, ठीक है, यूरोपियन आवर्स ओपन होने तक। और वो फॉल फिर थर्सडे के नून में अरेस्ट होके अगर पलटा, वो फॉल अगर थर्सडे के नून में अरेस्ट होके यानी कि पॉज होके अगर पलटा दोस्तों, तो फिर जो आज का हाई है वो वीक है।
और वीक मनी ने सेलिंग की है आज के हाई में, और अगर वीक मनी ने सेलिंग की है तो पूरा यू टर्न मार के मंडे तक में आज का हाई क्लियर कर सकते हैं। Hey welcome back. I hope दोस्तों मेरे एनालिसिस से आपको कुछ ना कुछ फायदा होता है, और मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं आप लोग को मार्केट के रॉन्ग साइड होने से बचा लूं, बस मेरा इतना ही प्रयास रहता है दोस्तों। और market profile और एंड order flow रिलेटेड जो बैंक निफ्टी के अपडेट्स है वो अपने टेलीग्राम चैनल पे मैं लाइव देता रहता हूं, और जो इंटरनल क्लॉक ऑफ मार्केट है उसके भी अपडेट्स जो कि मैंने रिसेंटली ऐड करना स्टार्ट किए हैं, बहुत ही अच्छी उसकी एक्यूरेसी है एंड उस अपडेट्स का लोग इंतजार करते हैं। सो मुझे पता है कि वो चीज बहुत अच्छे से काम करती है, तो वो सारे अपडेट्स टेलीग्राम चैनल पे आप लोग को फ्री ऑफ कॉस्ट मिलते हैं। चैनल के लिंक दोस्तों आप लोग को डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। और once again channel is free to join. सेवा का मौका दें, सेवा अच्छी लगे तो बने रहें, नहीं तो जय श्री राम।